जहानाबाद में एक अज्ञात बदमाशों ने एक वृद्ध की धारदार हथियार से मारकर उसकी हत्या कर दी और मौके से फरार हो गए। घटना करौना ओपी क्षेत्र के करौना गांव की है, जहां पर रहने वाले 60 वर्षीय रामचंद्र शर्मा का शव गांव में बने दलान पर पाया गया। मृतक के शव पर धारदार हथियार के चोट के निशान मिले हैं। वृद्ध की हत्या उस वक्त की गई जब वह गांव के दलान में सोया हुआ था। वृद्ध की निर्मम हत्या की खबर से गांव में सनसनी फैल गई है। घटना की सूचना पर मौके पर दलबल के साथ पुलिस पहुंची और शव को कब्जे में लेकर मामले की तफ्तीश में जुटी है। घटना के संबंध में परिजनों ने बताया कि मृतक रामचंद्र शर्मा मवेशी की खरीद बिक्री का काम करते थे और प्रतिदिन की तरह गांव में बने केदार शर्मा के दलान में सोते थे। तभी देर रात अज्ञात अपराधियों ने धारदार हथियार से मारकर उनकी हत्या कर दी। परिजनों की माने तो उनकी किसी से दुश्मनी नहीं थी। इधर मौके पर पहुंचे एसडीपीओ अशोक कुमार पांडे ने बताया कि हत्या की वजह अभी तक साफ नहीं हो पाई है, परंतु मृतक के भतीजे से विवाद की बात सामने आ रही है। जांच के बाद ही सब कुछ स्पष्ट हो पाएगा। फिलहाल पुलिस तमाम बिंदुओं को छानबीन पर जुटी है और शव को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया गया है।
देखिए, बीते रात्रि किसी ने यहाँ के एक 60 वर्षीय बुजुर्ग रामचंद्र शर्मा की हत्या की सूचना सुबह में दी थी कि बीते रात्रि हत्या हो गई है। धारदार हथियार से इनकी हत्या की गई। वो घर छोड़ करके इधर किनारे में एक दूसरे आदमी का दलान था, वहाँ सोए हुए थे चौकी पे, और वो जगह जो है गांव के बाहर ही है हल्की सी। तो अभी हम लोग कारण का पता लगा रहे हैं। नावल्द थे और इसमें और क्या बातें हैं अभी हम लोग we are investigating it.
हत्या का प्रथम दृष्टि क्या लगता है सर, देखने में क्या प्रतीत होता है, किस तरह का?
देखिए, अभी तो कुछ कहना मुश्किल है, इसलिए कि हम लोग अभी इन्वेस्टिगेट कर रहे हैं, लेकिन इतना है कि तेज़ धारदार हथियार से ही इनकी हत्या की गई है।
परिजनों का क्या कहना है सर?
परिजनों का भी अभी कुछ विशेष कुछ वैसा कुछ कहना नहीं है।
पहले से किसी से बात विवाद वगैरह कुछ इस तरह का?
भतीजा से कुछ विवाद होने की बात बताई गई है, हम लोग देख रहे हैं उसको।
हम तो रहते हैं ऐसे जहानाबाद। सुबह हमको फ़ोन पे सूचना मिली कि हमारे चचेरा चचा भी लगते हैं रामचंद्र शर्मा की, उनकी हत्या कर दी गई है कोई धारदार हथियार से। तो सूचना मिला तो हम आए, देखे कि बॉडी उनका गिरा हुआ है और मुंह के पास और माथा के पास धारदार हथियार से वार किया गया है।
कहाँ पर हत्या हुई इनकी?
वो एक हैं ग्रामीण केदार शर्मा, उन्हीं के दलान पर सोते थे, कई एक साल से उसी पे सोते थे और उसी दलान पे उनकी हत्या कर दी गई।
तो क्या लगता है पहले से कोई बात विवाद या किसी तरह का कुछ?
पहले से तो कोई विवाद उवाद नहीं था उनका, अपना पर्सनल जो भी है कोई विवाद नहीं था।
क्या करते थे वो?
वो जानवर का कारोबार इसी करते थे।
हत्या के पीछे क्या लगता है, क्या कारण होगा?
तो हत्या हुई है तो विशेष तो हम नहीं बता सकते हैं क्या कारण है उसका, तो जांच का विषय है, प्रशासन जांच करेगी कैसे का उसका अथी हुआ है।
किसी से इनकी दुश्मनी उश्मनी, किसी से कोई दुश्मनी वगैरह?
कोई दुश्मनी नहीं था।
कौन जगह है?
एक Karauna है, रामचंद्र शर्मा,
क्या नाम है मृतक का? कितना उम्र होगा लगभग?
60 साल।